हाई एवरीवन वेलकम अगेन इन के बीसी आपका के बीसी में बोध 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 स्वागत है जैसे कि हम राश्तान पतवारी के लिए कर रहे हैं रीजिनिंग उसमें दो तिन चैप्टर हमने खतम कर लिये थे ये क्लास काफी टाइम के बाद हो रही है तो उसके लिए माफिय म मैच या रास्तान पतवारी रीजिनिंग तो आपको वहाँ मिल जाएंगी लिस्ट और प्लेइलिस्ट में आप सारे वीडियो देख सकते हैं तो आज कुछ कोशन करते हैं ठीक है अना हर चैप्टर के बाद हम एंडिंग में क्या करते हैं कुछ कोशन करते हैं तो वही प्रो सा कोशन है कोई बड़ी बात नहीं है यह तो दिखते ही होना चीए हम क्या देखते हैं पीछे देखते हैं तो अंतर जादा नहीं आ रहा है तो प्लस माइनस भी कर सकते हैं या फिर गुणा होंगी ना तो एक पर्टिकुलर दो की होगी तीन की होगी उससे ज़्यादा गुण नहीं होगी ठीक है तो मैं यहां पर देखता हूं तीन से पांच कैसे हो सकता है साब प्लस दो करके भी हो सकता है और साथ में क्या करके गुणा दो माइनस एक करके भी हो सकता है तीन दूनी छे माइनस एक ठीक है या फिर कोई और यह भी सो सकता है कि गुणा एक प्लस दो भी हो सकता है कुछ भी सोचो पहले में तो सोची सकते हैं उसी के साथ थोड़ा लाश्ट में भी देख लेता हूं तो 17 मैं क्या जोड़ा हूं कि क्या जाए 33 तो मैं यह जोड़ता हूं यार 17 में आपने जोड़ते हैं 26 सोरी 16 सोला जोड़ूंगा तो क्या जाएगा है ना सतरसा 34 और 16 कितने होगे 33 हो जाएंगे ठीक साब और कुछ और गुणा करूं मैं दो माइनस एक करने से भी हो सकता है संतरा दुनी 34 माइनस एक यह भी हो सकता है इस हिसाब से चलूं तो गुणा एक करूं प्लस क्या करना पड़ेगा 16 देखो गुणा 1 करने का कोई मतलब नहीं रहता गुणा 1 प्लस 2 मतलब क्या वा प्लस 2 ही तो कर रहे हो गुणा 1 प्लस 16 तो क्या कर रहे हो प्लस 16 कर रहे हो इसलिए कोई ओचित्य नहीं है ओचित्य कब आता है गुणा 1 फिर होता गुणा 2 फिर तो आ तो यह देखके ँभर्वारा एकर दो तो यही पैर्टन आजे हो रहा है क्या देखो 5 गुणा 2-1 राया है और ऑड़ कॉश्चन तो जल्द से जल्द कर देने आपको, ठीक है, अगला कोशन देखने की कोशिस करना, अराम से समझने की कोशिस करना, क्या है, क्या नहीं है, 3, 14, 25, 36 और 47 आप से पुछा है कि आगे क्या आएगा ठीक है अब देखो इसको करने की कोसिस करते हैं तो हम पाते हैं कि यार अंतर जादा नहीं है अंतर जादा नहीं है तो गुना तो कम चांसे से चलो 3 से 14 कैसे बन सकते हैं साफ प्लस क्या कर लू 11 कर लू 14 से 25 कैसे कर लू साफ प्लस 11 कर लू है ना 14 में 11 जोड़ूँगा तो 25 अरे यार यह तो फिर भी 11 प्लस 11 करने पे यह आ रहा है तो यहां पर भी क्या करूँगा प्लस 11 करूँगा तो 47, 57 और 58 आंसर आज़ेंगा तो एकदम इजी कोशन था 58 आज़ प्लस आज़ेंगे फिर आगे थोड़ा लेवल बढ़ाते जाएंगे ठीक है अगला कोशन भी देखो एकदम इजी कोशन है देखती पकड़ लेने इसे कोशन एक आदा कोशन मिलेगा आपको जो आपको देखती ही पकड़ना है आप देखो यह कितना आसान कोशन है एकदम अचान कोशन है सोर 99 नहीं है 27 अब देखो क्या करना है कुछ नहीं करना है 27 अन्सर क्या आजाएंगा एक तो इसका आंसर क्या आजाएंगा 1 अगला कोशन देखते हैं इजी जी करा रहा हूँ पंतु ये कोशन भी आसान है पंतु पेपर में आ सकते हैं उस टेम गलत नहीं होने चाहिए अगला कोशन देखिए साथ इसमें आपको क्या रूणना है इसमें रॉंग नंबर सीरीज है ये मतलब इसमें से कौन सा पद रॉंग है आपको ये बताना है देखो चार से देखों यहां से देखता हूं तो यह अंतर ज्यादा नहीं है मतलब गुणा या तो दो क्यों हो रही होंगी या फिर प्लस माइनस का कुछ प्रोब्लम हो रहा होगा ठीक है यहां देखते है चार से नो कैसे बना सकता हूं गुणा दो प्लस एक या फिर प्लस छोड़ देंगे क्योंग इतना टाइम हमारे पास नहीं होता है आगे देखो ये भी चल रहा है क्या 19 दुनी 38 प्लस एक 49 चलो यार पैटन्स तो समझ में आ गया रोंग गुंड़ो 9 दुनी 18 प्लस एक 49 49 गुणा दो करो हैं प्लस एक करो 49 दुनी कितना हो गया 79 प्लस एक कितना हो गया 79 अब ये चेक करो गुणा दो प्लस एक करने पर 169 आता है गया देखो असी माल लो इसको 80 दुनी 160 होते है असी दुनी कितना हो गया 160 और 160 में से 2 यानि 159 आना चाहिए ये 159 होता है पन तो ये क्या कह रहा है 169 कह रहा है तो रॉंग नंबर कौन सा हो जाएगा 169 अब 159 को भी आगे करो गुणा दो प्लस एक कर लो 1500 का 2 कितना हो गया दो गुणा 309 का कितना हो गया 18 प्लस एक तीन सो इनिस यानि 159 होना चाहिए यहां पर 169 रॉंग है तो आंसर क्या आजाएगा 169 इस रॉंग ठीए रॉंग नंबर सीरीज भी आजाए तो आप गलत नहीं करोंगे देखो थोड़ा तेज इसलिए चल रहा अगला कोशन देखो 38 27 112 और यहां पर है और 33 96 यह आपके सामने ठीक है अब बताओ इसको मैं देखता हूं यार अंतर यहां पर हमें यह डूड़ना है पन्तु यहां पर अंतर क्या हो गया बहुत ज्यादा हो गया तो कहीं ना कहीं माइंड में क्या आएगा मेरी गुणा आ प्लस दो 27 कैसे बनाओ आट से 27 स्टैस इसे बनाओ एक पेटन बन रहा है कि गुणा 2 करो प्लस दो गुणा 3 गुणा 3 गुणा 3 ऐसे ही यहां पर क्या होना चीए इसे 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 एसाफ़ से गुणा 4 प्लस 4 होना चीए कर लो 27 यो के कितना हो गया अपने 27 शाक 28 और 80 एकसो आठ एकसो आठ और चार एकसो बारा एकदम सही बैट रहा है तो ये डेफिनेटली क्या होंगा गुना 5 प्लस 5 होंगा आगे चेक करने की जुरूत नहीं है थोड़ा तो अपने आद पर confidence रखना चीए गुणा 5 प्लस 5 बारा पंद्य साथ साथ और 500 पांसो साथ प्लस 5 यानि पांसो 65 इसका अंसरा दाएंगा I hope यह चीज आप समझ गए होंगे इसका अंसर क्या दाएंगा 565 इसका असान सा question था बस थोड़ा level बढ़ा है गुणा दो आपको pattern समझना पड़ेगा और यह pattern समझ में केस आएगा जितने सारे questions बनाऊंगे उतने जिल्दी से आएगा अब इसको check करने की जुरूत नहीं है इतना confidence खुद पे रखो बाकिया आप कर सकते हो आपकी इच्छा है न एक्जाम में check करते फिर होंगे time best होगा अगला question देखो चार पांच अठारा असी तीन सो इठियां सी और आगे क्या है जो छे पांच बारा छे जिरो छे आपको इस message सर्च करना है कि इसमें wrong number कौन सा है आपको यह सर्च करना है कोसिस करो wrong number डूनने की कोसिस करो मैं तो कही न कहीं गुणा यहां पर यहां करता है एक प्लस एक समझमें ऑता है पांच से अठारा करने कोशिश करता ओं तो तो पांच बुनी दस ने पांच थीय पंदरा प्लस 3 करने पी आता है चलो एक ओर दिन इस साथ से यहां क्या होना चीए अठारा पंजे नवे पांच और ना चीना अंतर दू का कुछ अढगा समझ में आ रहा है नहीं आ रहा दोस्त की क्या हो रहा है तो चलो पीछे से गुणा करके देखते हैं या फिर इसको मैं ये भी कर सकता हूँ पांस दूनी दस चलो देखते हैं ऐसा सूचने के लिए चलो आगे समझ मांगे कोशिस करते हैं इसको गुणा क्या करूँ दो जार से बारा जार बनाना है तो लगबग गुणा तीस की हो रही होगी साब 6 की हो रही होगी तो गुणा छे कर लो गुणा 6 हो रही होगी 2 से 12 बनाना है तो 6 दूनी 12 होता है परन्तु 606 हो रहे है इदर 65 है तो गुणा 6 करोंगे तो 336 सोरी 636 300 65 गुणा करोंगे तो कितना आ जाएगा अपने 636 और 635 30 390 तो यह आ जाएगा 390 आएगा कि नहीं आएगा अपने बताओ पर ले 390 आ जाएगा तो यह कितना हो गया कितना कम है इसमें क्या जोडने पर आ जाएगा 390 है तुमें 606 बनाना है तो तुमें क्या जोडना पढ़ेगा 300, 400, 200, 216 जोडना पढ़ेगा जोडना पढ़ेगा कि नहीं पढ़ना है कर लो गुणा जैसे जैसे प्रैक्टिस होंगे वैसे वैसे फास्ट हो जाएंगी मैंने क्या क्या 2000 की 6 से गुणा करूहा तो 12,000 तो बनी गया उसका काम कत्म बचा क्या? जोड़ूं की 606 बन जाए तो मैंने देखा 216 जोड़ूं अब 216 देखते हैं मेरे माइंड में एक चीज आनी चाहिए कि यार ये 216 कुछ खतरनाक है क्या ऐसा छे का क्यूब होता है ये चीज माइंड में आनी ही चाहिए यदि थेयोरी पड़ी तो मैंने बता है कि 216 देखते पांच की गुणा करो प्लस पांच का क्यूब जोड़ दो ऐसे यहां पर कुछ होशा होगा चार का क्यूब प्लस चार का क्यूब यैसे तीन और यहां दो तो यहां हम चेक करते हैं क्या वो बन रहा है क्या दो की गुणा करो प्लस दो का क्यूब जोड़ दो क्या ये बन प कूब जोर दो यानि टीन का क्यूब अठाण चूटिए इस गलत हो गया इसका क्या आना चीए यहां पर प्लस चार का क्यूब कितना होता है चार चौक 64 तो देखो आ गया अपने 88 388 भी आ गया यानि यह गलत है 80 गलत है इसकी जगे जो गलत है यह और इसकी जगे राइट क्या आना चाहिए 38 180 तो थोड़ा सा लेवल बढ़ गया कभी भी आप अपने माइड को खुल रखोंगे जैसे यां पर एक देखो जैसे मेरे माइड में क्या आ गया था मेरे माइड में यह आ गया था पंतु वह आपके माइंड में अभी आए ना आए वो आपकी प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है मैंने यह सोचा था कि जैसे जैसे कोश्चन करोंगे ना वैसे वैसे आपको समझ में आएगा यह तो आपने देखे लिए होगा कि यार वन गुणा वन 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 आपस में होता क्या है वन का स्कॉार भी होता है वन का क्यूब भी होता है फिर मैंने यहां पर गुणा तीन करी गुणा उससे बनानी मैंने गुणा दो भी सोची माइंड में पांदुनी दस प्लस आठ आठ दिखते यार फिर माइंड मा गया यह दो का क्यूब होता है और फिर मैंने यहां पर भी सोचा था फि 15 15 239 और क्या है अपने 1259 और आप से पूछाए कि अगला क्या होगा ठीक है यह कोशन करना है मैं देखता हूं यार 200 से 200 जा रहा है तो गुना कम से कम 6 की या 5 की ऐसे कुछ हो रहा होगा मतलब कुछ न कुछ गुना ही हो रही होंगी अंतर जादा है करते हैं यहा देखता हूं 15 35 भी होता है 45 के आसपास ये है 5 5 इंटु 4 करूँगा तो 200 आजाएगा मतलब गुना यहा पर क्या हो रही होगी 3 की गुना 4 की और यहां गुना 5 की 6 की करूँगा तो ज्यादा हो जाएगा देखो 49 इंटू 6 करूँगा गटाने वाला बहुत कम होता है जोडने वाला ज्यादा होता है ठीक है ऐसे यहां गुणा चार तीन यहां क्या ओरी होगी गुणा दो तो साद दूनी 14 प्लस एक जोड़ दिया साथ 15 तीये 45 प्लस क्या जोड़ना पड़ेगा मुझे 45 और 5 और टीन 8 यह 212 में मुझे पहले साथ जोड़ने पड़ेंगी तब मेरा 220 आएगा और 19 और 8 कितने होगे 27 जोड़ने पड़ेंगे ठीक है साब आ गया ना पेटन समझ में एक का क्यूब दो का क्यूब तीन का क्यूब ऐसे ही 5 इंटू 4 का क्यूब जोड़ूँ आ नहीं मैं जोड़ूँ मतलब मेरा यह पेटन सही है इसके आगे मुझे क्या करना है एक दो तीन चार पांच तो यहां गुणा करूंगा छे की और प्लस किसका क्यूब करना है एक दो तीन चार पांच का क्यूब पांच का क्यूब जोड़ना है तो आप इसको सोल कर लो नहीं तो आपको सोल करके ब माइड में नो चैनिम कितने हो गए चोपन तो यह आपका अंसर यह आ गया प्लस आपको एक और कर लो कि 5 का क्यों क्यों गया होता है 125 होता है तो 125 ओर जोड़ लो आंसर आजाएगा 549 527 336 7679 7679 आंसर आजाएगा उप्षन में आपके यह दिया वा था 7679 इसका अंसर आज गया उप्षन आपको दे नहीं रहा मैं इसली क्यों हो ना जब कोशन्स एजब हो रहे हैं तो कोई बिना उप्षन ट्राइ करोंगे तो उप्षन के साथ वेसे भी कर लोंगे तो 7679 नहीं तो आप क्या करते यह दि ऑप्षन होता ना तो छेनियम चोपन है ना छेनियम चोपन यह दि लास्ट में क्या आता चार इकाई यंग चार आता और पांच का क्यूब क्या होता है लास्ट में पांच आता है पांच और चार नो लास्ट में नो बढ़ना चीए तो option वही चेक करते हैं कि जिसमें last में no है उसको टिक लगा देती यदि एक option होता तो और मिलेंगे आपको एक option तब काई हंक के बारे में भी हम तो 60.5, 72, 84.5, 98, 112.5 तो आपसे पुछाएं कि इससे आगे क्या होगा अब देखो 91 से 112 जा रहे हैं तो कोई जादा अंतर नहीं है तो हम देख रहे हैं कि अंतर जादा नहीं है तो प्लस माइनस हो सकता है करो प्लस माइनस सोचो 60 से 22 जाने के कुशिश करो 60 से 22 जाता हूं तो 12 प्लस पॉइंट 5 भी है तो 11.5 जोडना पड़ेगा 22 से 84 जाने के कुशिश करो तो 22 से 84 के लिए मुझे कितना चाहिए यह साब 12 और प्लस पांच यानि 12.5 जोडने पर आ जाएगा अरे वाँ पैटन दो दिखी रहा है 84 से 28 में तक जाने के लिए मुझे कितना चाहिए 14 पर तो यहां पर 13.5 जोडना पड़ेगा यहां 14.5 जोडना पड़ेगा यहां 15.5 जोडना पड़ेगा एक चीज दियान रखो जब भी भी 0.5 जोड़ा जाता है ना जोड़ा जाएगा ना तब आपको नंबर कैसे मिलेंगे पहला पॉइंट वाला दूसरा सिंपल अगला पॉइंट वाला दूसरा सिंपल अगला पॉइंट वाला दूसरा सिंपल ऐसा दिख जाए ना तो माइंड में कहीं ना कहीं सोच लिया करो कही ना कहीं क्या मिलेंगा आमे, 0.5 का कुछ जोड़ना पड़ेंगा, यह आपके माहिड माना chief, आपको कभी नंबर मिले कि 0.5, फिर क्या 0.25, फिर ऐसे कम होते जा रहे हैं, तो आप सोचना, आप 1 बटा 2 का क्या कर रहे हैं? भाग दे रहे हैं, सुरी गुणा कर रहे है दो का भाग दे रहे है वो आग आएंगे तो और समझ माएंगे तो अब तो 15.5 जोड़ी लो .5 पहले जोड़ते तो 113 हो जाता है 5 और 118 एक सो अठारा 128 इसका आंसर आजाएगा 128 का आजाएगा 128 आजाएगा अगला कोशन करते हैं जो की और भी अच्छा है पॉइंटों वालों से गबराना मत कभी भी किन निकोशन से हैं क्या है इसाब दो 123 223 ब्रेकिट है और 368 और 417 अब बताओ कि यह ब्रेकिट यहां पर क्या आएगा ठीक हमें देखते हैं या दो से 123 तो बहुत अंतर आ गया पर तो आगे देखता हो तो अंतर कोई खास आ नहीं रहा अब देखता हूं यार पीछे देखता हूं तो अंतर और बिलादा कम हो रहा है तो और कोशीस करते हैं तो मैं थोड़ा जब कुछ नहीं समझ माई तो प्लस माइनस किया करो आ जाएगा दो से 123, 121 जोड़ना पड़ेगा साथ, यहां कितना जोड़ना पड़ेगा साथ, 100 जोड़ना पड़ेगा, अरे वाइ, 121 दिखते ही माइंड में आता है, यह तो 11 का square नहीं होता गया, यह यह 10 का square नहीं होता गया, है ना, अब मुझे बताओ, यहां पर भी चेक कर लेता हूं यहां से कड़ों कि 368 को मुझे 417 बनाना है, 2 जोड़ना तो 70 होंगा, 30 जोड़ना तो 400 होंगा, तो 32 तो 400 बनाने के लिए चाहिए, 17 और जोड़ना है, 32 मैं 7 जोड़ना हूं तो 49 हो जाता है, और 10 और जोड़ना तो 49 हो जाएगा, तो यहां पर कितना आज़ेगा, 49 है ना, यह आपके mind की calculation fast करने के लिए बता रहा हूँ यह तीजन सब mind में अपने आप करने लोगों है तो calculation अपना आप fast हो जाएंगी अब देखो समझ में आए गया यार यह 7 का square है ऐसे ही यहाँ पर एक डंडा बनेगा एक यहाँ पर बनेगा 340 का answer आया एकदम simple question था पंतू अच्छा question था अगला question देखते हैं दोस्तों अगला question और भी अच्छा है और अराम से आप बना पाऊंगे एसी मुझे उमीद है और विश्वास भी है क्या है अगला question सब 13 36 70 यहाँ पर क्या हो आना चीए 179 अरे राम रही और 258 यह आप से पुछा आप से पुछा कि यहाँ पर आएगा क्या मैं देखता हूं यहां से लेकर यहां तक खास अंतर नहीं यह तो गुणा की या एक की भी गुणा तो यानि कर बाकी ही है क्या थोर ना ऑना ऐसको टेरा से बुझे क्या चलो ना पड़ेगा थी जोटना पड़ेंगा सब छोटना भर यह 4 और ऑर 34 ज obt голов basin नपने असरक झाप अव कि साब आगे देखू यहां पर यहां क्या है आपको ये नंबर कुछ समझ में आ रहे हैं क्या बताओ मुझे कुछ समझ में आ रहे हैं तो है नहीं आ रहे आ जाएंगे अभी आ जाएंगे गडि इसको और लिको तब और आ जाएंगा शमझ में 179 को 258 बनाना है तो 179 को 180 तो बना ले एक चाहिए 20 और 21 वहाँ चाहिए और 59 यहाँ चाहिए तो 79 आपको यह जोड़ने के लिए चाहिए अब देखो कि कुछ अच्छा बन रहा है क्या देखो इसके आसपास वाले स्क्वाइब लिखने के कोशिश करो मैं देखता हूं यह 36 का सपास है 79 देखता हूं 81 के आसपास है ठीक है और 19 से 23 का स्पास को स्पॉयर क्यूब आता यहां आता है 27 वी tipi ठीक है मांच में 25 भी रखना 5 29 28 कुछ बन रहे है हाँ साथ 23 को क्या लिख सकता हूं 5 जो 25-1 26 को आद दो 6 का स्पॅय मांजस दो लिख सकता हूं ऐसी 79 को क्या ले सकता हूँ 9 का स्कॉयर माइनस 2 आई बास समझ में अब पैटन समझ में आ गया हूँगा यह सोचना पड़ता है और यह सोचना कब आएगा जब आप कूप सारे कोशिंस लगा लोगे 5 का स्कॉयर 6 का स्कॉयर तो डेफिनेटली यहां एक डंडा बनेगा एक य 117 आपका आंसर आजाएंगा ऑप्शन अचा उप्शन तो आपको देई निरे तो ऑप्शन क्या देना है इसको 117 इसका आंसर ही आगया है ठीक है आई बास समझ में ऐसी समझना है आप देखो नंबर के साथ खेलना जुरू कर दो और जब खेलना शुरू कर दोंगे तो कोशन है साथ 645, 8.5, 22.25, 90 तो आपको बताना है यहां पर क्या आएगा ठीक है आयूब आपको दिखी दाऊँगा जब भी ऐसा है ना कि यह 0.5, 0.25 तो माइंड में लगा लो कि 0.5 से तो गुणा होई रही होगी और 80% के 90% के इसमें 0.5 की गुणा होती ही होती है करके दे साथ देखो यहां पर अंतर आ रहा है काफी क्या गुणा हो जाए तो गुणा के चांस से जिन 6 से 4 बनाना है और एक और चांस मिल गया कि इसमें कम से फिर जादा भी हो रहा है यह भी दो ट्रिक है जब गर आप ऐसा हो ना कि कम हो फिर जादा हो तो डेफिनेटली 0.5 से अब देखो चार से पांच बनाना है चार से पांच कैसे बन सकता है या तो गुणा एक प्लस एक कर लो है ना ऐसे भी हो सकता है या फिर गुणा एक पॉइंट फाइब से भी कर सकता हूं दो से दिनी होगा एक पॉइंट फाइब से भी कर सकता हूं चलो पहले इसको देखत आएगे तो पांस आएगा आदेष्स से गुणा करेंगे तो डई आएगा पांच प्लस डई साथ पॉंट पांच हो गया लास एक करूँगा तो आड़ पोयट सा जएगा तो पैटन ऊख में आ गया पॉइंट यम्फइस फाइस तो यहां पर क्या आएगा 1.2, sorry, 2 plus क्या आजाएगा 1 है ना, कर लो 2 से गुणा करके plus 1 करने पर आ रहा है एह, है ऐसे तो नहीं हो रहा है 22.8 दूनी 16 16 करके है तो answer नहीं आ रहा है ना, गुणा 2 करने पर नहीं आ रहा, तो pattern में कुछ घडबड है अब 2 से देखते हैं तो काम बनने रहा, मतलब कुछ ना कुछ क्योंगी 2 से करूँगा तो point तो आने के चांस नहीं है, point 5 से point 2 5 कैसे आता है वो दोस्तों आता है इसको गुणा की जाए point 5 से point 5 से गुणा करें तो 25 यानि point 2 5 बनता है तो अब कैसे बनें, यहाँ पर तो लिखी नहीं सकते हैं, हमें तो कुछ point वाला कुछ लिखना पड़ेंगा, तो point वाला हम कैसे लगेंगे, इसलिए question special हो जाता है, इसे गुणा करें हम 2.5 से प्लस एक करें तो यहीं आएगा, करके देख लो, आठ दूनी 16, 16, 16 हो गया, और 0.58 का करूँगा, यहीं सोरी, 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 आठ पॉइंट पांच की गुणा 2 से करता हूं, तो कितना होगा, 17, अब आदे की गुणा करनी है, 8.5 की तो आदा, आठ का तो हो जाएंगा, 4, और 0.5 का क्या हो जाएंगा, 0.25, और एक और जोड़ना है, तो 4 की जगे क्या लिख दू, 5, कर लो, जोड़ लो, तो कितना होगा, 5 और साथ कितने होगा, 22, 0.25, अब देखो, यहां पे 2.5 आएंगा, अब आएगा कैसे यह समझनी क्योसिस करना, यही कुछ special question से जो आपको दिमाग हिलाएंगे आपके हैंना, इसलिए तो मैंने कहाता है, यह question special है, यहां पे 1.5 आया, वो कैसे आया दोस्त, वो आया, पिछले जो इन दोनों को जोड़ की, 1 प्लस 0.5, यहां पे 2.5 आया है, यह अपने पिछले 2 को जोड़ की आया है, यह पहले यह pattern नहीं देखा, तो माइंड में नहीं आता है, पंतु अब देख लिया, तो अब question paper में बन जाना चाहिए, अब ऐसे ही यहां पे क्या आएगा साब, यहां पे आएगा 2.5 प्लस 1.5, है ना, इन दोनों पिछले 2 को जोड़ो, तो 2, 3, 4, गुणा 4, प्लस 1 करोंगे, तब ही यह answer आजाएगा, देख लो, 22 into 4, 88, 0.5 को करोंगे 2.80, प्लस 1, 90, अब आगे answer क्या आएगा, answer कुछ नहीं आएगा, दोस्त, क्या करना पड़ेगा, पिछले वाले 2 को जोड़ो, क्या 4, प्लस 2.5 की तो गुणा करो, प्लस 1 करो, तो 6.5 की गुणा कर देना, प्लस 1 कर देना, answer आजाएगा, चैनिम, चोपन, 540, तो वो, और 45, और आदे की गुणा करेंगे, तो 45 आएगा, 540 और 45 कितना हो गया, 525 में, और 501 का, और जोड़ देंगे, तो 506 में, इसका answer आजाएगा, option आजा, option तो आपको देनी ही नहीं है, इसका right answer क्या है, 5, 8, 6, 9, 6, 8, 6, सोरी, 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 गलती होगी है कहीं, हाँ, होगी न, सोरी, सोरी, 48 करेंगे, तो 540 आएगा, और 45 जोड़ूँगा, तो 585 में एक जोड़ूँगा, तो 586, थोड़ी सी गलती होगी, साब, सोरी, तो 586, इसका क्या आजाएंगा, right answer आजाएंगा, I hope यह आपको समझ में आ गया होगा, अच्छा कोशन है, अपने जो भी नोट्स बना रहे हो, उसमें, उपर उपर टिक कर लो, कैसे समझोंगी, कि यार 0.5 से 0.25, हमेशा कैसे आता है, गुना 0.5 से करने पर आता है, 0.25 में किसकी गुना करेगी, simple number आ जाएंगे, तो गो गुना करते हैं, 4 की, यहीं 3 की करते तो नहीं आता, 0.5 तर आता, 4 की गुना कर रहे हैं, तब ही point हटा है, तो यह चीज़ें समझ में आएंगी, आगे हम और questions करेंगी, जिसे जिस ठोरी पढ़ते रहेंगे, वैसे वैस 1000 questions हमने लेने के करने की पूरा प्रयास करावाया, इस्टार्ट कियावाया, आप सबको पता हूंगा कि हम 1000 questions कर रहे हैं, reasoning के, जिन्होंने नहीं देखे, वो classes जरूर जाके देखे हैं, प्लेलिस्ट में जाएं, 1000 questions math के, 1000 questions reasoning के, किसके लिए, only 4 रास्तान पटवारी के लिए, अगला question देखो, वो और ही खतरनाक है, और ही प्यारा question है, वो देखो, यह special question है दोस्तों, 62, 58, 55, और 55, और आप से पुछा हैं, आगे क्या आएंगा, ठीक है, अल सरी, यह क्या है, प्लस दो करेंगे, हाँ सर, हमें समझ मारा है, प्लस दो कर दो, जोड दिया, सोरी, माइनस 2 कर दो, माइनस 2 कर दिया, ठीक है, यहां देखता हूँ, माइनस 4 कर दो, 58 से 4, फिर हम देखता हूँ, अल्लै सर, यह क्या, माइनस 3 हो गया, फिर क्या, यह तो 0 हो गया, अब क्या, अब तो problem हो गी, माइनस 2, 4, 3, तो 2, 3, 4 यह से कुछ बना यह नहीं, फिर 0 भी आ गया, ऐ पहन्तू है इसलिए स्पेशल पैटर्ण बनेगा ये दो आया कैसे दोस्त इन दोनों के अंतर से आया चोड़ा चार और चार और ये यह जिचाना दोनों कि तना इसलिए चार गटाइए और तीन में फाइन और जीरो है तो जीरो घटाए अग्रे बिंटर जिरो रहेंगा तो भी जीरो आएगा इससे ये भी पूछा जा सकता है इस शेनी का पंद्रा सो वा पद बताओ तो आंसर के आएगा जीरो पिचपन ही आएगा है ना क्योंकि हट टाइम पिचपन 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 बनते जाएंगे और लाश में पचपन आएगा तो ये स्ठार कोशन से दोस्त अठारा और ऐसे अठारा और सातरा जोड़ दोंगे तो कितना आएगा ट्वेंटी नाइन आएगा तो इस तरह एक कोशन आपसे पूछे जा सकते हैं अब जाते जाते आपको एक कोशन मैं दे रहा हूं आपको इसको सोल करके मुझे आंसर देने कि सर ये इसका आंसर होगा एक कोशन तो आप भी करके बताईए है ना और उसके बाद हम जो अगला चेप्टर स्टार्ट करेंगे वो मुझे कमेट करके बताना है सर ये चेप्टर आप स्टार्ट कर दो हम अगली क्लास में हो कर देंगे अगला पद आपको बताना है आपके सामने है 4505 और 4507 4500 या नन तो इसका अंसर आप कमेट बॉक्स में देना इस क्लास को करते हैं यहीं खतम नंबर सिरीज को यहीं क्लास करते हैं अब नेक्स क्लास में हम पढ़ेंगे वह चेप्टर जो आप नीचे कमेट करके बताऊंगे अब आपको क्या करना है वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन इट कर लेना और इस वीडियो को प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेर करना तो नए लेक्टर के साथ जल्द हाजिर होगा तब तक के लिए अलविदा जैहि से प्लीज रगे से अलविदा लेक्त झाल